हलो दूस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि दो array को कैसे merge कियाता है तो मैं लास्ट वीडियो में बताने था कि quadratic equation को program तो सबसे पहले इस program का उट्रेट कर रहे है quadratic equation का चलिए अब code लिखते हैं दो array को merge करने के लिए तो सबसे पहले मुझे integer variable चाहिए पहला है a double r 1 और इसका size हम दे रहे 25 उसके बाद a double r 2 इसका size हम दे रहे 25 और size कुछ भी दे सकते हैं फिर यहाँ पे a double r 3 इसका size हम दे रहे 55 फिर अगला variable चाहिए n1 फिर यहाँ पे n2 फिर यहाँ पे i,j फिर x फिर यहाँ पे print function लिखने जा रहे है और यहाँ पे print आएंगे enter the size of enter the size enter the first array size फिर यहाँ पे scanf function लिखने जा रहे यहाँ पे %d, फिर यहाँ पे ampersand n1 फिर यहाँ पे हम और फिर से print function लिखने जादे enter elements फिर यहाँ पे for loop हम लिखने जा रहे है for i का value यहाँ पे 0 से सुरू होगा और यहाँ पे i less than n1 फिर यहाँ पे i plus plus फिर यहाँ पे scanf function लिखने जा रहे हैं यहाँ पे %d, फिर यहाँ पे ampersand a double r of i फिर उसी तरह से हम यहाँ पे land को copy कर लेते हैं और paste कर जाते हैं तो यहाँ पे enter the second array size and enter the element तो यह add over r, यहाँ पे add over r 1 है और यहाँ पे add over r 2 फिर यहाँ पे नीचे जा रहे हैं और यहाँ पे power loop लिख रहे है, power यहाँ पे i का value 0 से सुरू होगा, फिर i less than equal to n1 और i plus plus तो यहाँ पे add over r 3 of i equal to add over r 1 of i यहाँ पे रखता है, add over r 3 नहीं दे हैं यहाँ पे add over r 3 दे जाते हैं फिर यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे नीचे जा रहे हैं यहाँ पे sum equal to n1 plus n2 फिर यहाँ पे fold of हम लिखने जा रहे हैं और i का value 0 से सुरू करेंगे और x equal to n1 यहाँ पे comma हैं और यहाँ पे x less than sum and i less than n2 फिर यहाँ पे i plus plus फिर यहाँ पे x plus plus फिर यहाँ पे a double r 3 of x equal to a double r 2 of i फिर यहाँ पे enter function लिखने जा रहे है enter और यहाँ पे after merging to arrays फिर यहाँ पे folder फिर से लिख रहे हैं for i का वैर यहाँ पे फिर यहाँ पे percent d फिर slash फिर अब इस code को execute करके देख रहे हैं कि सभी से work कर रहा है कि नहीं तो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे error है sum equal to n1 plus n2 तो यहाँ पे sum हम नहीं declare किये यहाँ पे sum लिखना था फिर से execute कर रहे है तो यहाँ पे enter the size of first array theme किये यहाँ पे 3 elements हम टाल रहे है 12, 8, 5 enter the size of second 30 तो यहाँ पे 4 enter किये 34, 8, 6 और यहाँ पे 3 तो after merging दा रहे तो यह देखिए output गलत आगा यहाँ पे यह तो हाँ गया 12, 8, 5 12, 8, 5 सही है और यहाँ पे 34, 8, 6, 3 यह भी सही है तो यहाँ पे check करते हैं error इसलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पे मैंने N1 दिया यहाँ भी N1 यहाँ भी N1 तो यहाँ पे मुझे देना था ENTER और यहाँ पे मुझे देना ENTER चलिए इस कोड को फिर से execute करगे लगते है तो enter the size of इसका 3 मैंने दिया चलिए इंटर करते है 12, 9, 6 और enter the size of secondary यहाँ पे मैंने 4 दिया इसका मैंने 12 9 तो यहाँ पे यहाँ पे मैंने क्या कहते है single code इसलिए इस तरह का value आ रहा है चलिए फिर से एक बार execute करते है यहाँ पे 3 दिये 12, 9, 8 उसके यहाँ पे 4 8, 5, 4 और 12 तो यह देखे दोनों array merge होने के बाद यहाँ पे 12, 8, 9 है पहले array में 12, 8, 9 डिस्प्ले हुआ उसके दुसरे array में 8, 5, 4, 12 यह डिस्प्ले हुआ तो सही output आ रहा है इस पर कोई error नहीं और नहीं कोई गलत output आ रहा है अब मैं इस प्रोग्राम कर try and करके आपको दिखाने जा रहा हूँ तो यह code इस code को डिवग की जो सबसे पहले code tool यह mean function पर आएगा उसके रही अंदर जाएगा तो यहाँ पर मैंने array variable लिया पहला है a double r one उसके बाद है a double r two यहाँ पर a double r three फिर मैंने अगला variable लिया n1 फिर n2 फिर यहाँ पर i और यहाँ पर j फिर यहाँ पर x और यहाँ पर sum तो यहाँ पिंटर function है तो इंटर फिर फिंटर function है तो enter the first array size तो यह output script पर display होगा और जो कि इंटर करेंगे वो n1 receive करेंगा तो n1 का मैंने 3 enter किया उसके आदिए printer elements यह output script में display होगा फिर फिर फिंटर function यहाँ पर i value start over 0 से और चेक करेंगे 0 less than n1 का value क्या है यहाँ पर 3 है तो 0 less than 3 conditions है तो यह accept करेंगा 8 double r 1 के 0% तो यह देखिए 8 double r का 1 है तो यहाँ पर indexing करें यह 0 index है फिर यह 1 है यहाँ पर 2 है तो 8 double r 1 of 0 पर हम यहाँ पर 9 enter करेंगे फिर यह i value के English करेंगा तो i value 1 check करेंगे 1 less than 3 condition के सही है तो यह receive करेंगा 8 double r 1 of 1% के value तो यहाँ पर हम enter करें 12 फिर यहाँ पर i value के increase करेंगा i value 2 होगा check करेंगे 2 less than 3 तो यह receive करेंगा 8 double r 1 of 2% तो यहाँ पर हम enter करें 6 उसके बाद यहाँ पर मैंने size दिया है 8 double r 1 का 25 तो यहाँ पर index 3 से लेके 24 तक यह नर का active करेंगा अब i का value 3 होगा तो यह check करेंगे 3 less than 3 जोगी conditions है नहीं तो यह control यहाँ पर आ जाएगा फिर यह printer function है तो यह output screen पर display होगा फिर i का value यहाँ से फिर से 0 से start होगा check करेंगे 0 less than n2 का value यहाँ पर 3 है यह accept करेंगा तो यह 8R 2 of 0 position तो यह 8R 2 है ठीक है तो यह 0 index है फिर यहाँ पर 1 यहाँ पर 2 और यहाँ पर 3 तो यहाँ पर 8R 2 of 0 position पर यहाँ पर हम इंटर कर रहे है 5 फिर यह i का value के engage करेंगा तो i का value 1 check करेंगा 1 less than 3 जोगी conditions हाए तो यह recipe करें 8R 2 of 1 position नहीं पर हम बहीं आए के वहाँ पर 2 होगा चेक करेंगा 2 less than 3 जोगी conditions आएं तो यह recipe ककर रहे है 8R 2 of 2lingen पर यहाँ पर यहाँ पर 7 फिर जब i का वह 3 होगा तो चेकर रहेंगा 3 less than 3 जोगी conditions हाख रहे ह germ तो यह यहां पर रही जाएगे control यहां पर आजाएगा अब यह control यहां पर आएगा पार्लूप के पास, तो आई का वैल यहां पर 0 से start होगा और यह चेकर है 0 less than n1 तो n1 का वैलू मैंने इंटर किया तो यहां पर 3 तो यहां पर n1 का वैलू 3 है 0 less than 3, conditions है तो ARR 1 of 0 पोजिशन का वैलू जाएगा ARR 3 of 0 तो यह ARR 3 है चलिए इसका indexing कर दें यह 0 index है फिर यहां पर 1 है यह 2 यहां पर 3 तो ARR 1 of 0 पोजिशन का वैलू क्या है 9 है, 9 जाएगा ARR 3 of 0 यहां पर 9 आएगा फिर यहां पर I के वैलू पोजिशन करेगा तो I का वैलू यहां पर 0 से 1 चेक करेगा 1 less than 3 जोई conditions है तो यहां पर 8 और 1 of 1 पोजिशन का वैलू 8 और 3 of 1 में जाएगा तो यहां पर 1 of 1 भी 12 है 12 जाएगा 8 और 3 of 1 यहां पर I का वैलू इंक्रीज होगा तो I का वैलू यहां पर 2 चेक करेगा 2 less than 3 जोई conditions है तो यहां पर 8 और 1 of 2 पोजिशन 2 पोजिशन पर 6 है चेक जाएगा 8 और 3 of 2 तो 8 और 3 of 2 यहां पर 6 आएगा तो यहां पर जोब I का वैलू और क्या होगा 3 होगा चेक करेगा 3 less than 3 जोई conditions है नहीं है यहां पर sum इकर टो sum प्लस sum इकर टो N1 प्लस N2 तो N1 का वैलू 3 है और N2 का वैलू 3 है तो sum का वैलू यहां पर 6 हो जाएगा और यहां पर I का वैलू फिर से 0 से start होगा तो यह I है यहां पर 0 से वैलू सुरू होगा और यह चेक N1 का वैलू X में जाएगा तो N1 का वैलू और 3 है 3 X में गया और यह चेक करेगा 3 less than sum तो यहां पर sum का वैलू 6 है 3 less than और 6 जोई conditions है यह वैलू 2 है और I less than N2 I का वैलू क्या है 0 है और N2 का वैलू क्या है 3 है तो यहां पर N2 का वैलू यहां पर 3 है यहां पर N2 का वैलू यह 3 है तो 0 less than 3 जोई conditions है तो यह अंदर जाएगा यहां पर 8 और 2 of 0 पोजिशन I का वैलू क्या है 0 तो 8 और 2 of 0 पोजिशन जाएगा 8 और 3 of X so x का value क्या है यहाँ पे 3 है तो 3 position पे जाएगा 8 और 2 of 0 position पे क्या 5 है 5 जाएगा 8 और 3 of x का value 3 पे तो यहाँ पे 5 मूख करेगा यहाँ 4 index यहाँ पे 5 यहाँ पे 6 फिर यहाँ पे ऊपर जाके x के value को increase करेगा तो x का value यहाँ पे 4 और i का value यहाँ पे 0 से 1 चिक करेगा 1 less यहाँ पे x का value 4 है 4 less than 6 conditions पेगा AND operator i less than equal to n2 तो i का value क्या है यहाँ पे 1 है और n2 का value 3 है तो यहाँ पे दोनों conditions पेगा तो यहाँ पे AND operator यूज करें अगर दोनों conditions पेगा तो यहाँ पे 8 और 2 of 1 i का value 1 है 2 of 1 position पे क्या 4 है 4 जाएगा 8 और 3 of 4 position पे तो 8 और 3 of 4 position पे 4 आएगा फिर से उपर जाएगे x का value की increase करेंगा तो x का value यहाँ पे 5 और i का value यहाँ पे 1 से 2 तो यहाँ पे check करेंगा x less than sum तो x का value 5 है 5 less than 6 conditions पेगा और यहाँ पे 2 less than n2 value क्या है थे यह भी conditions पेगा तो यहाँ पे 8 और 2 of i का value क्या है 2 तो 2 of 2 position पे क्या है 7 है तो 7 move करेगा 8 और 3 of x का value क्या है 5 तो 5 position पे यहाँ पे 7 move करेगा उसके बाद यह फिर से उपर जाके x का value के increase करेगा तो x का value यहाँ पे और 5 से 6 होगा और i का value यहाँ पे increase करेगा 3 2 से 3, यहां पर 6, x का value क्या है? 6 है, 6 less than 6 जोई condition falls है, और यहां पर i का value 3 है और n2 का value भी 3 है, तो दुनों condition 3 less than 3 जोई condition falls है, तो false and false, दुनों condition falls है, तो यहां पर control हाएगा, तिये oddspin screen पर display वोगा after merging 2 arrays, और यहां पर i का value 0 से शुरू होगा, फिर्क करें, 0 less than, sum का value क्या है य यहां पर 0-6 जाब कंडिशन सही है, तो प्रिंट करेंगे 8 आ और 3 आ पर 0 परिशन पर यह 9 डिस्प्लेए करेगा, उसके यहां आई का वैल यहां पर 2 होगा, चेक करेंगे, 1-6 सही है, तो यहां पर आप 3 आप 2 पर आप 2 आप 2 आप 3 आप 2 सही है, I का वमले या फिरिदम होगा, चेक करेंगा through third पर सब्चाにちは फिरिदम करें, नोच रिख issuing of third पर सब्चाहिएयर होगाP employ, या फिरिदम होगा उसके बाहरे यहां पर फिरिदमे करेंगे, बहुत इसके बाद यहां पर क्या होता है, आई का value जब 6 होगा, और sum का value भी 6 है, 6 less than 6, condition जो की सही नहीं है, तो यहां पर दिखेंगे, पहले array मैंने 9, 12, 6 इंटर किया, यहां पर हैं, और दूसरे array मैंने 5, 4, 7 इंटर किया, तो यहां पर 5, 4, 7 तो दोनों array क्या होगी है, merge होगी है, अब merge होने के बाद, यहां तीसरे array में item चले, तुस तरह से हम दो array को merge कर सकते हैं, अगर तीन array को ही करना है, तो यहां पर आपको एक चीज बढ़ाना परेगा, इंटर the element of third array, और इसी तरह से आपको try and method apply करना परेगा, तो अगर तीन के लिए करना है, तो यहां पर n1 प्लस, n2 प्लस, n3, तो यह try and method, जिससे हम पता कर सकते हैं, जिससे हम दो array को merge कर सकते हैं, तो मैं ऐसा करता हैं, यह code आपको समझ भी आ गया होगा, तो अगर कोई question ह हैं, तो comment किजिए, जब reply करोगा, तो आज की video में इतना ही मिलते हैं, new topic साथ, new video, thank you